हेलो बच्चों, आज हम सुनने जा रहे हैं दो समझदार बकरियों की कहानी। एक बार की बात है, एक जंगल में सीमा और रीमा नाम की दो bakriyan रहती थी। सीमा जंगल में बहती नदी के इस पार रहती थी और रीमा नदी के दूसरे पार। एक दिन सीमा नदी के किनारे लगी घास चर रही थी, तभी उसकी नज़र नदी के दूसरी पार लगी घास पर पड़ी। वाह, नदी के उस पार कितनी अच्छी घास खिली हुई है, मुझे उस पार जाकर घास का आनंद लेना चाहिए। ये कहकर सीमा नदी पर बने पेड़ के पुल के जरिए दूसरी पार जाने लगी थी। तभी उसने देखा कि सामने से रीमा भी पुल के इस पार आ रही थी। सीमा और रीमा दोनों एक दूसरे के सामने आकर खड़ी हो गई और रीमा बोली, अरे अरे चलो पीछे हटो, मुझे नदी के उस पार जाना है। मैं क्यों पीछे हटूं? मैं पुल पर पहले आई थी, तुम पीछे हटो, पहले मैं पुल पार करूंगी। और फिर यूं ही सीमा और रीमा दोनों आपस में लड़ने लगी। पर लड़ते लड़ते रीमा को एहसास हुआ, अगर वो दोनों यूं ही लड़ती रही तो दोनों ही नीचे गिर जाएंगी। रीमा ने सीमा से कहा, सीमा अगर हम यूं ही लड़ते रहे तो हम दोनों नीचे गिर जाएंगी, हमें लड़ाई छोड़कर समझदारी से काम लेना चाहिए। सीमा को भी रीमा की बात सही लगी। सीमा कहने लगी, हाँ तुम सही कह रही हो, ऐसा करो मैं नीचे बैठ जाती हूँ, तुम मेरे ऊपर से छलांग लगाकर पुल पार कर लो। और ये कहकर सीमा नीचे बैठ गई। रीमा ने सीमा के ऊपर से छलांग लगाई और पुल पार कर लिया। दोनों ने समझदारी से काम लिया और बिना लड़े पुल पार कर लिया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि लड़ाई कभी भी किसी समस्या का हल नहीं होती। सूझबूझ एवं समझदारी ही हमें बड़ी से बड़ी बाधा पार करने में मदद करती है।